हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट अपने पास आता है reversible and irreversible process. Next क्या आता है आपका? रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस। अब यहाँ पे अपन क्या बात करेंगे, बेसिक डिफरेंस की बात करेंगे कि कब आपका, अ, रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल में क्या डिफरेंस रहता है। और सेकंड चीज़ अपन यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि पर्टिकुलर अगर क्वेश्चंस अपने पास आए तो वहाँ पे अपन कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि पर्टिकुलर प्रोसेस अपने को, पर्टिकुलर क्वेश्चन अपने को रिवर्सिबल के बेसिस पे सॉल्व करना रहेगा या इरिवर्सिबल के बेसिस पे अपने को सॉल्व करना रहेगा। तो अब ये समझने के लिए अपन एक बात करते हैं, मूवेबल सिलेंडर, एक सिलेंडर कंसीडर करते हैं और सिलेंडर में आपने अपन ने ऐड क्या कर रखा है, एक मूवेबल पिस्टन। सिलेंडर में क्या ऐड कर रखा है अपन ने, मूवेबल पिस्टन। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब सिलेंडर में ऐड अपन ने कर रखा है मूवेबल पिस्टन, ठीक है। अब अगर बात करें कि भाई सिलेंडर में क्या प्रेजेंट है, आपके पास गैस प्रेजेंट रहेगा, तो यहाँ पे अपन बोल सकते हैं कि भाई आपके पास दो टाइप का प्रेशर प्रेजेंट है। एक प्रेशर कौन सा होगा आपका, इंटरनल प्रेशर होगा, और दूसरा क्या होगा आपका, एक्सटर्नल प्रेशर। दूसरा क्या होगा आपका, एक्सटर्नल प्रेशर। अब अगर बात करें कि भाई इंटरनल प्रेशर किसकी वजह से होगा आपका, गैस की वजह से। इंटरनल प्रेशर किसकी वजह से होगा, गैस की वजह से होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक और चीज़ ध्यान रखना कि जब तक क्वेश्चन में वो अपने को नहीं स्पेसिफाई किया हुआ हो, आप आइडियल गैस कंसीडर करना। और अगर आइडियल गैस कंसीडर करोगे तो आप क्या यूज़ करोगे, P V is equal to N R T. कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और अगर एक्सटर्नल प्रेशर की बात करें तो एक्सटर्नल प्रेशर क्या होगा, आप ड्यू टू सैंड पार्टिकल बात करोगे कि भाई बाहर से कोई प्रेशर आपने अप्लाई कर रखा है। अब नॉर्मल केस में अपन ने बात किया कि भाई कोई पिस्टन है, वहाँ पे अपन ने कुछ सैंड पार्टिकल रख रखे हैं, उसकी वजह से जो भी आपका प्रेशर एग्जर्ट हुआ उसको कौन सा प्रेशर बोलोगे, पी एक्सटर्नल। ये किसकी वजह से होगा, ड्यू टू सैंड पार्टिकल्स। किसकी वजह से होगा, ड्यू टू सैंड पार्टिकल। यहाँ तक क्लियर हुआ सब लोगों को, ठीक है। अब एक और चीज़ बोलते हैं कि भाई यहाँ पे कि अपने को पिस्टन को ए से कौन सी पोजीशन पे ले जाना है, ए से अपने को बी पोजीशन पे ले जाना है। अपने को ए से कहाँ तक ले जाना है, अपने पास ए से बी पोजीशन तक अपने को ले जाना है। ए से बी पोजीशन तक ले जाना है, इसका मतलब क्या हुआ, पी एक्सटर्नल का वैल्यू क्या करना होगा आपको, इंक्रीज करना होगा कि एक्सटर्नल प्रेशर जो भी है उसका वैल्यू क्या करना है अपने को, इंक्रीज करना है। अब इसमें दो केस कंसीडर करेंगे। केस वन में क्या करते हैं अपन, बहुत सारे सैंड पार्टिकल ले आते हैं, और केस टू में क्या बोलते हैं अपन, एक बड़ा सा पत्थर ले आते हैं। केस टू में क्या बोलते हैं अपन, एक कोई बड़ा सा पत्थर ले आते हैं। अब केस वन वाले केस में क्या बोलते हैं कि भाई आपका ये प्रोसेस क्या होगा, रिवर्सिबल प्रोसेस होगा। ये प्रोसेस क्या होगा, रिवर्सिबल प्रोसेस होगा। और जो बड़ा सा पत्थर बोल दिया, ये प्रोसेस क्या होगा आपका, इरिवर्सिबल प्रोसेस। कौन सा होगा, इरिवर्सिबल प्रोसेस। और यहाँ पे क्या बोलते हैं अपन, One by one upon one by one sand particle add करते जाएँगे। अगर आप one by one sand particle add करोगे तो ये चीज़ भी बोल सकते हैं अपन यहाँ पे one by one sand particle अगर अपन ने ऐड किया तो अपन बोल सकते हैं P external is equal to P internal plus minus D P. P external, P internal plus plus minus D P, plus ये डी पी क्या रहेगा आपका, डी पी का मतलब क्या हुआ कि भाई जो सैंड पार्टिकल ऐड कर रहे हो उसकी वजह से आपका कितना प्रेशर इंक्रीज किया या डिक्रीज किया। अगर सैंड पार्टिकल रिमूव करोगे तो क्या बात करोगे, माइनस डी पी, और अगर सैंड पार्टिकल एक्स्ट्रा ऐड करोगे तो आप क्या बोलोगे, प्लस डी पी। कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक समझे। इस केस में भी क्या बोलेंगे, इरिवर्सिबल में भी ये एक्सप्रेशन तो सेम होगा, P external is equal to P internal plus minus D P. अगर आप कंप्रेस कर रहे हो तो क्या बात करोगे, प्लस डी पी, एक्सपेंड कर रहे हो तो क्या बात करोगे, माइनस डी पी। यहाँ तक ठीक है, ठीक है। तो अब इसको देख के पता चला कि भाई यहाँ पे डी पी को एक और नाम बोल सकते हो, ड्राइविंग फोर्स। डी पी का एक और नाम क्या बोल सकते हो, ड्राइविंग फोर्स। अब अगर सैंड पार्टिकल की बात करें तो यहाँ पे भाई एक सैंड पार्टिकल का ड्राइविंग फोर्स अप्रॉक्सीमेटली क्या होगा आपका, ज़ीरो। ड्राइविंग फोर्स अप्रॉक्सीमेटली क्या होगा, ज़ीरो। और बड़े से पत्थर वाले केस में ये वैल्यू आपका नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ये वैल्यू क्या होगा, नॉट इक्वल टू ज़ीरो। इसका मतलब एक significant value of driving force आपके पास रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब एक और चीज़ अपन यहाँ पे बोलते हैं कि अगर अपन क्या करें, one by one sand particle जो अपन ने एक्स्ट्रा ऐड किए हैं उनको अगर अपन रिमूव कर लेते हैं, उनको क्या कर लेते हैं, अगर अपन रिमूव कर देते हैं तो वापस से क्या कर लेगा आपका, वापस से सिस्टम इनिशियल पोजीशन पे आ जाएगा। वापस से कहाँ पे आ जाएगा, इनिशियल और ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अगर कोई बोले कि भाई डेफिनेशन बताइए रिवर्सिबल प्रोसेस की, तो क्या बोलोगे, if a process restore its original state on reversing the direction और condition of the system then process will be reversible. कि भाई आपके पास क्या होगा कि आप ओरिजिनल, ओरिजिनल पोजीशन पे सिस्टम रिस्टोर कर जाएगा अगर आपने जो भी एक्स्ट्रा एक्सटर्नल फोर्स या एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई कर रखा है उसको अगर आप रिमूव कर देते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगली बात आती है कि भाई इरिवर्सिबल किसको बोलते हो। इरिवर्सिबल अगर आपका वापस से इनिशियल पोजीशन पे नहीं जा पाता तो वो प्रोसेस क्या होगा, इरिवर्सिबल प्रोसेस होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अब बात करते हैं इनमें वन बाय वन डिफरेंस की बात करते हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या आएगा कि भाई रिवर्सिबल के केस में क्या बोलते हैं, ड्राइविंग फोर्स क्या होगा आपका अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो, या बोल सकते हैं बहुत ही क्या रहेगा, कम रहेगा, वो तो अभी अपन ने बात किया। और इरिवर्सिबल में बोलते हैं कि भाई आपके पास क्या होगा कि आपका ड्राइविंग फोर्स नेग्लिजिबल नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी पीवी वर्क डन की अपन अभी बात यहाँ पे नहीं कर रहे, ठीक है। अगली बात कि भाई यहाँ पे अपन बोलते हैं कि भाई ये क्या रहेगा आपका आइडियल प्रोसेस, ये क्या है आइडियल प्रोसेस। और यहाँ पे बात करते हैं कि भाई ये क्या होगा आपका रियल प्रोसेस, आइडियल और दूसरा क्या हुआ रियल। आइडियल का एक नाम और बोल सकते हो कि भाई ये कौन सा प्रोसेस रहेगा आपका थ्योरेटिकल, ये कौन सा प्रोसेस होगा थ्योरेटिकल प्रोसेस होगा, थ्योरेटिकल प्रोसेस रहेगा। और इरिवर्सिबल को बोलते हैं कि भाई ये आपका रियल और एक्चुअल प्रोसेस, रियल और क्या बोल दिया अपन ने एक्चुअल प्रोसेस, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या आया कि it takes infinite time for complete completion of process, कि भाई अगर आप ए से बी पोजीशन पे आना चाहोगे तो आप क्या कर रहे हो, बेसिकली सैंड पार्टिकल ऐड कर रहे हो, बेसिकली क्या कर रहे हो सैंड पार्टिकल्स ऐड कर रहे हो, और वन बाय वन अगर आप सैंड पार्टिकल ऐड करोगे तो आपको क्या रहेगा कि बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे बोलते हैं कि भाई आपके पास ड्राइविंग फोर्स बहुत ही कम है, थ्योरेटिकल प्रोसेस है। क्यों? एक्चुअल में ये चीज़ पॉसिबल नहीं कि भाई किसी भी इंसान के पास इतना फुर्सत नहीं कि भाई एक पहले तो सैंड पार्टिकल लेके आओ फिर उसको वन बाय वन ऐड करो कि भाई एक साथ तीन चार चला गया तो वो तो ये प्रोसेस नहीं हुआ। तो क्या बोलते हैं थ्योरेटिकल प्रोसेस है। अगला स्टेटमेंट कि भाई आपके पास क्या होगा इनफाइनाइट टाइम लेगा। नेक्स्ट कि भाई ये थ्योरेटिकल हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ इमेजिनरी प्रोसेस है। एक्चुअल में ये कभी भी पॉसिबल रहेगा क्या आपका? नहीं रहेगा। एक्चुअल में ये कभी भी प्रोसेस होगा क्या? नहीं होगा। क्लियर हुआ? इसका जस्ट अपोजिट हुआ, उसको क्या बोल दोगे, कौन सा प्रोसेस होगा, रिवर्सिबल प्रोसेस। तो यहाँ पे एक और चीज़ बोल सकते हैं, रिवर्सिबल के केस में P external is equal to क्या आ जाएगा, प्रेशर ऑफ गैस। और यहाँ पे क्या बोलते हैं, P external not equal to pressure of gas. कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ नोट करके आप लोग लिख लेना, इंपॉर्टेंट चीज़ नोट करके लिख लेना कि अगर अपन बात करें इक्विलिब्रियम की, अपन कहाँ पे बात करें, इक्विलिब्रियम की बात करें, तो रिवर्सिबल केस में बोलते हैं आप, आपके पास throughout the process, throughout the process system और सराउंडिंग्स आपका किस में रहेगा, आपका इक्विलिब्रियम में रहेगा। रिवर्सिबल प्रोसेस में क्या बोलते हैं, throughout the process system और सराउंडिंग्स आपके पास इक्विलिब्रियम में रहेंगे। सिस्टम और सराउंडिंग्स किस में रहेंगे आपके पास, इक्विलिब्रियम में रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर हुआ, ठीक है। और अगर इरिवर्सिबल में बात करें तो वहां पे क्या बोलते हैं, only at, only at initial and final state, only at initial and final state system और सराउंडिंग्स क्या मिलेंगे आपके पास, इक्विलिब्रियम में। सिस्टम और सराउंडिंग्स कहाँ पे मिलेंगे आपके पास, इक्विलिब्रियम में। क्लियर हुआ? मेन डिफरेंस यही रहेगा। वहाँ पे स्टेटमेंट टाइप ही अपने पास क्वेश्चन आते हैं ट्रू फॉल्स में, तो वहाँ पे भी ध्यान रखना कि रिवर्सिबल में क्या बोलते हैं, throughout the process system और सराउंडिंग्स क्या करेंगे आपके पास, इक्विलिब्रियम में रहेगा। इरिवर्सिबल में क्या बोलते हैं, सिस्टम और सराउंडिंग्स इक्विलिब्रियम में है but only at initial and final state. कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर हुआ सब लोगों के? ठीक है। अब बात आती है कि क्वेश्चन में कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि आपका प्रोसेस रिवर्सिबल है कि इरिवर्सिबल है। तो रिवर्सिबल में बोलते हैं कि आप ग्राफ प्लॉट कर सकते हो, कि भाई आप ग्राफ प्लॉट कर सकते हो। अगर कोई भी आपके पास पीवी डायग्राम दिया हुआ है, वी टी, टी वी, कोई भी अगर आपके पास ग्राफ प्लॉट कर रखा है, इसका मतलब वो कौन सा प्रोसेस होगा, रिवर्सिबल प्रोसेस होगा। वो कौन सा प्रोसेस होगा, रिवर्सिबल प्रोसेस होगा। इरिवर्सिबल में क्या बोलेंगे अपन, graph plot not possible. Irreversible में क्या बोलते हैं, ग्राफ प्लॉट अपन नहीं कर सकते। क्यों नहीं प्लॉट कर सकते कि भाई इसमें डायरेक्टली क्या हो जाता है, ए से बी पोजीशन पे पहुँच जाता है। डायरेक्टली क्या हो जाएगा आपका, ए टू बी पे पहुँच जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर अपन ग्राफ की बात करें कि अपन ने क्या लिखा, अपन बात कर रहे हैं ग्रा-, अ, पहले तो बात करते हैं दो पॉइंट पे, एक पॉइंट ए है और दूसरा पॉइंट क्या है आपका बी। एक पॉइंट ए है और दूसरा पॉइंट क्या है आपके पास बी। ठीक है, अपन दो पॉइंट की बात करते हैं, एक पॉइंट ए है और दूसरा पॉइंट क्या है आपके पास बी। अब ए से बी तक अगर आपका रिवर्सिबल प्रोसेस है तो चाहे ये बात कर लो, स्ट्रेट लाइन लिखा, ऐसा कुछ लिखा, ये कुछ लिखा, तीन डिफरेंट प्रोसेस आ गए, वन टू थ्री। अब अगर आप ग्राफ प्लॉट कर पा रहे हो तो ये तीनों प्रोसेस क्या बोलोगे आप, रिवर्सिबल प्रोसेस हैं। तीनों प्रोसेस क्या बोलोगे आपके पास, रिवर्सिबल प्रोसेस हैं। अब अगर बात करें, अब अगर बात करें कि कहाँ से, ए से बी तक, अगर इरिवर्सिबल प्रोसेस है तो आप इसका कोई पर्टिकुलर ग्राफ नहीं प्लॉट कर सकते। डायरेक्टली ए से कौन सी पोजीशन पे आ जाएगा, बी पे। डायरेक्टली ए से कहाँ पहुँच जाएगा आपका, बी तक। अब पी वी वी टी कोई भी ग्राफ हो सकता है, डायरेक्टली क्या हो जाएगा आपका, ए से कहाँ तक पहुँच जाएगा, बी तक। आप कोई भी चेंज वगैरह की बात नहीं कर सकते कि यहाँ पे प्रेशर क्या चेंज हुआ, वॉल्यूम क्या चेंज हुआ। डायरेक्टली खट से ए से किस में पहुँच जाएगा, बी पोजीशन पे पहुँच जाएगा। क्लियर हुआ इतना? ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, नाइन्थ पॉइंट अपन बोलते हैं, ये सिर्फ किसके लिए बात करेंगे, इरिवर्सिबल। इसमें एक स्टेटमेंट लिखा हुआ मिलेगा आपको, always work is done against a constant external pressure. अगर कहीं पे भी ये स्टेटमेंट लिखा हुआ मिले, इसका मतलब आपका प्रोसेस क्या है, आपका इरिवर्सिबल प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस होगा? इरिवर्सिबल। क्वेश्चन में या तो वो स्पेसिफाई करेगा कि आपका रिवर्सिबल प्रोसेस है कि इरिवर्सिबल प्रोसेस है, या वो क्या बोलेगा, ग्राफ प्लॉट कर दिया, इसका मतलब कौन सा प्रोसेस होगा, रिवर्सिबल। अगर वो एक स्टेटमेंट लिख दे कि work is done against a constant external pressure then calculate work done, इसका मतलब कौन से प्रोसेस की बात कर रहा है वो, इरिवर्सिबल प्रोसेस की बात कर रहा है। तो डिफरेंस सब लोगों को क्लियर हुआ। तो यहाँ पे अपना रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस कंप्लीट हुआ। एक बार और बात कर लेते हैं कि भाई इनमें क्या-क्या डिफरेंस रहता है। पहली चीज़ बोला अपन ने रिवर्सिबल में कि ड्राइविंग फोर्स क्या होता है आपका, नेग्लिजिबल रहेगा, यहाँ पे सिग्निफिकेंट होता है। वर्क डन की अभी अपन एक बार बात नहीं कर रहे। दूसरी बात करते हैं कि भाई यहाँ पे एक्चुअल में क्या होगा, ये रिवर्सिबल थ्योरेटिकल प्रोसेस है, और इरिवर्सिबल क्या बोला अपन ने, एक्चुअल प्रोसेस। और थ्योरेटिकल हुआ क्यों, क्योंकि one by one sand particle add करना इम्पॉसिबल काइंड ऑफ स्टफ रहेगा। और थ्योरेटिकल हुआ तो क्या बोलते हैं, कौन सा प्रोसेस है एक्चुअली, इमेजिनरी प्रोसेस, और दूसरा वाला क्या बोला आपका, नेचुरल प्रोसेस रहेगा। और इमेजिनरी हुआ इसका मतलब क्या होगा, it will take infinite time, और यहाँ पे बोलते हैं कि एक फाइनाइट टाइम के बाद प्रोसेस क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। अब जो चीज़ आपको याद रखनी है वो कौन सी चीज़, कि भाई रिवर्सिबल में सिस्टम और surroundings through out the process क्या होगा आपका, इक्विलिब्रियम में रहेगा। और इरिवर्सिबल में क्या बोलते हैं, only at initial and final state आपका सिस्टम और सराउंडिंग्स किसमें रहेगा, इक्विलिब्रियम में। ये तो हो गया note number one. Second number note क्या होगा आपका, अगर आप ग्राफ प्लॉट कर पा रहे हो तो कौन सा प्रोसेस होगा, रिवर्सिबल। अगर ग्राफ प्लॉट, प्लॉट नहीं कर पा रहे तो कौन सा प्रोसेस होगा, इरिवर्सिबल प्रोसेस। क्लियर हुआ यहाँ तक, ठीक है। और एक स्टेटमेंट वाला चीज क्या लिखा था कि अगर आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है if work is done against a constant external pressure, इसका मतलब कौन सा प्रोसेस है आपका, इरिवर्सिबल प्रोसेस। तो यहाँ पे अपना कौन सा टॉपिक कंप्लीट हुआ, रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस। अभी अपने पास नेक्स्ट पार्ट आता है ग्राफ कन्वर्जन। नेक्स्ट पार्ट क्या आता है, ग्राफ कन्वर्जन। अब इसमें दो टाइप क्वेश्चन आते हैं, या तो आपके पास, अ, ऑप्शन दिया रहेगा पीवी से वीटी में कन्वर्ट करो, या पीटी ग्राफ में कन्वर्ट करो, या टीवी ग्राफ में कन्वर्ट करो। एक तो ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्या बोल सकता है वो, दूसरा ये भी बोल सकता है कि आइडेंटिफाई दी प्रोसेस। दूसरा क्या रहेगा आपके पास, identify the process. For example आपको क्वेश्चन दिया हुआ है ए बी सी डी, डिफरेंट प्रोसेस, चार प्रोसेस दिए हुए हैं और अपने को बोलेगा कि भाई पीवी ग्राफ दे रखा है, इसको आप कन्वर्ट करो पीटी ग्राफ में, convert PV graph into PT graph. एक क्वेश्चन किस टाइप से आ सकता है, पीवी ग्राफ को किसमें कन्वर्ट करो, पीटी ग्राफ में कन्वर्ट करो। दूसरा क्वेश्चन क्या आ सकता है कि भाई आप, दूसरा क्वेश्चन आ सकता है कि भाई आप आइडेंटिफाई करो ए बी प्रोसेस का नाम क्या होगा, ए बी प्रोसेस को आइडेंटिफाई करो। तो ए बी को बोल दे, बी सी, कोई भी प्रोसेस दे दे, उनको आइडेंटिफाई करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अपन वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहले बात ए बी भी पूछ सकता है, बी सी भी पूछ सकता है, सी डी भी पूछ सकता है और क्या पूछ सकता है, डी ए। सबसे पहले अपन क्या बात करते हैं, इन प्रोसेस का नाम क्या रहेगा। नाम का मतलब एडियाबैटिक है, आइसोथर्मल है, आइसोकोरिक है, आइसोबारिक है, कंप्रेशन है या एक्सपेंशन है, और अगर आइसोकोरिक हुआ तो आपका हीटिंग है या कूलिंग है। सबसे पहले बात करते हैं ए बी प्रोसेस में। तो ए बी प्रोसेस को देख के क्या पता चला, प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है तो इसका नाम क्या होगा, आइसो, आइसोबारिक प्रोसेस हुआ। अब अगली बात आती है कि कंप्रेशन है कि एक्सपेंशन है, तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, आइसोबारिक है और साथ में क्या है आपका एक्सपेंशन। क्लियर हुआ, पहले का नाम क्लियर हुआ, ठीक है। दूसरी बात, बीसी प्रोसेस एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग है, इसका मतलब क्या हुआ, एक्सपेंशन तो है, इसका मतलब क्या हुआ, एक्सपेंशन तो है। अब ये क्या हो सकता है, ये आपका आइसोथर्मल भी हो सकता है और क्या पॉसिबल है, एडियाबैटिक भी पॉसिबल है। अपन किसी भी ग्राफ को देख के नहीं बता सकते कि आइदर आपका आइसोथर्मल है या एडियाबैटिक है, उन दोनों में से क्वेश्चन में आपको दिया रहना चाहिए, दिया रहना होगा कि आइसोथर्मल है कि एडियाबैटिक है। अगर दोनों ग्राफ एक साथ है तो आप बता सकते हो कि स्लोप के बेसिस पे, दोनों ग्राफ अगर एक साथ दिया हुआ है तो आप स्लोप के बेसिस पे बता सकते हो कि भाई ज़्यादा स्लोप वाला क्या होगा आपका, एडियाबैटिक होगा, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो क्वेश्चन में इन्होंने डिफाइन कर रखा है कि बीसी प्रोसेस क्या होगा, आइसोथर्मल। बीसी प्रोसेस क्या होगा, आइसोथर्मल। तो बीसी का नाम क्या हो गया, आइसोथर्मल एक्सपेंशन। बीसी प्रोसेस का नाम क्या हो गया आपके पास, आइसोथर्मल एक्सपेंशन। कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट, अगली बात करते हैं डीसी प्रोसेस। डीसी में क्या हो रहा है, प्रेशर कांस्टेंट आया तो इसका नाम क्या हो गया, आइसोबारिक। वॉल्यूम कम हो रहा है, इसका मतलब क्या हो गया आपका, कंप्रेशन। इसका नाम क्या होगा आपका, आइसोबारिक कंप्रेशन। कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट, डीए प्रोसेस, वॉल्यूम क्या है आपका, कांस्टेंट। वॉल्यूम कांस्टेंट होता है तो नाम बताइए क्या होता है आपका, वॉल्यूम कांस्टेंट हुआ तो इसका नाम क्या होगा, आइसोबारिक Choric process. अब आइसोकोरिक हुआ तो बताओ कंप्रेशन होगा कि एक्सपेंशन? आइसोकोरिक में न तो कंप्रेशन होता है, नहीं क्या होगा, एक्सपेंशन। वहाँ पे आप किसकी बात करोगे, आइदर कूलिंग की बात करेंगे या क्या बात करेंगे, हीटिंग। तो यहाँ पे अपन आपको बोला था जब भी कंफ्यूजन हो तो क्या लिखना, P V is equal to N R T, volume हटा दो, प्रेशर और टेम्परेचर में रिलेशन आ जाएगा। अब बताइए प्रेशर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो टेम्परेचर भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो इसका नाम क्या होगा, आइसोकोरिक प्लस क्या आ जाएगा, हीटिंग। आइसोकोरिक प्लस क्या आ जाएगा आपका, हीटिंग। इतनी चीज़ सब लोगों को क्लियर हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई भी प्रोसेस दिया, कोई भी ग्राफ दिया हुआ हो तो उसका नाम बता सकते हो कि कब आइसोथर्मल होगा, कब आइसोबारिक होगा, कब आइसोकोरिक होगा। और एक नोट करके लिख लीजिए चाहे पॉइंट कि आइसोथर्मल और एडियाबैटिक देख के नहीं बता सकते कि भाई अगर आपको एक ग्राफ दिया हुआ है, जैसे ये बीसी प्रोसेस है, वो आपका क्या हो सकता है, बीसी प्रोसेस आइसोथर्मल भी हो सकता है और एडियाबैटिक भी। आप डायरेक्टली ग्राफ को देख के नहीं आइडेंटिफाई कर सकते कि आइसोथर्मल है कि एडियाबैटिक। बट अगर आपको एक साथ दो ग्राफ दिए हैं तो आप बोल सकते हो जिसका स्लोप ज़्यादा होगा वो कौन सा प्रोसेस होगा, एडियाबैटिक। ज़्यादा स्लोप वाला प्रोसेस कौन सा होगा, एडियाबैटिक प्रोसेस होगा। तो अभी तक अपन ने क्या सीखा है, अभी तक अपन ने सीखा है कि ग्राफ मतलब ग्राफ देख के प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। अब इसका सेकंड पार्ट आता है कि अपने को, अ, कन्वर्ट करना है पीवी ग्राफ से वीटी ग्राफ में। पीवी ग्राफ से किस में कन्वर्ट करना है, वीटी बोल दो चाहे पीटी बोल दो, एक ही बात रहेगा। तो अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, जब कभी भी ग्राफ कन्वर्जन का क्वेश्चन आए तो आप अलग से ग्राफ प्लॉट नहीं करोगे। अगर अलग से ग्राफ प्लॉट करोगे तो उसका ड्रॉबैक क्या रहता है, एक तो आपको ज़्यादा टाइम लगता है, दूसरा कि कई बार ऐसा रहता है कि भाई आप ऐसा ग्राफ प्लॉट कर लेते हो जो चारों ऑप्शन में ही नहीं हो, मतलब आप अलग से एक पांचों ऑप्शन बना देते हो। तो उन सब चीज़ों से बचने के लिए अपन क्या करते हैं, ऑप्शन देख के ही टिक करते हैं कि भाई चार में से एक सही रहेगा वो टिक कर देंगे, एक सही रहेगा उसको गोला मार दो, ठीक। अब यहाँ पे बात करते हैं कि भाई अपन कैसे क्या कुछ बताएँगे। तो यहाँ तक सब लोगों को क्लियर हुआ कि प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। अब मान लीजिए इस ग्राफ को अपने को कन्वर्ट करना है, पीवी ग्राफ से कन्वर्ट करना है अपने को, पीवी ग्राफ से कन्वर्ट करना है पीटी में। तो सबसे पहले अपन ने क्या किया, वाई एक्सिस ड्रॉ किया, फिर अपन ने इधर क्या बोल दिया अपन ने, पी, और इधर बोल दिया टी, और टेम्परेचर किसमें दिया हुआ है, केल्विन लिखा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब one by one process graph plot करेंगे, one by one process plot करेंगे। सबसे पहले ए बी प्रोसेस, ए बी का नाम क्या है, आइसोबारिक। आइसोबारिक हुआ तो प्रेशर क्या होगा, कांस्टेंट। आइसोबारिक का ग्राफ क्या होता है आपका, पैरेलल टू X axis. Parallel to क्या होगा आपका? एक्स एक्सिस। कोई दिक्कत नहीं है, ए बी प्रोसेस पता चला। अब आइसोबारिक में ठीक है, इसमें एक और चीज़ देखना है कि एक्सपेंशन हुआ तो आपने क्या लिख रखा है, P V is equal to, side में एक काम करना, P V is equal to N R T लिख दोगे। प्रेशर कांस्टेंट है तो वॉल्यूम बढ़ेगा तो टेम्परेचर भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो बोल दोगे ये ए पॉइंट हुआ और ये कौन सा पॉइंट आया आपका, बी। ए और बी आइडेंटिफाई कर दिया अपन ने, ठीक है। नेक्स्ट अगला प्रोसेस कौन सा है, आइसोथर्मल। और आइसोथर्मल के बाद क्या है आपका, एक्सपेंशन। आइसोथर्मल क्या है, एक्सपेंशन। आइसोथर्मल हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ, अपने पास क्या मिलेगा, स्ट्रेट लाइन। आइसोथर्मल हुआ तो अपने को क्या मिलेगा, स्ट्रेट लाइन। अपने को क्या मिलेगा, स्ट्रेट लाइन। अब इसमें देखना है कि भाई आपके पास क्या आ रहा है, एक्सपेंशन। एक्सपेंशन का मतलब क्या हुआ, वॉल्यूम बढ़ेगा। वॉल्यूम अगर बढ़ेगा तो प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज करेगा। प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो आपका सी पॉइंट किधर आएगा, इधर नीचे की साइड में। यहाँ पे कौन सा पॉइंट आया, सी पॉइंट। ऊपर वाला ग्राफ क्यों नहीं कंसीडर किया, क्योंकि आपके पास कौन सा प्रोसेस है, एक्सपेंशन। अगर कंप्रेशन होता तो आप क्या करते, ऊपर वाला पार्ट कंसीडर करते। कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक क्लियर हुआ सब लोगों के, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद आता है अगला process CD process. CD process क्या है, आइसोबारिक और क्या है, कंप्रेशन। आइसोबारिक और क्या है आपका, कंप्रेशन। आइसोबारिक हुआ तो फिर से क्या पता चला अपने पास क्या आया, एक स्ट्रेट लाइन आया। फिर से अपने पास क्या आया, एक स्ट्रेट लाइन आया। लिखा अपन ने एक स्ट्रेट लाइन लिखा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद स्ट्रेट लाइन के बाद अगला पार्ट आता है आपके पास, ठीक है। स्ट्रेट लाइन अपन ने थोड़ा और आगे ड्रॉ कर रखा है, हटा देते हैं। अपने क्या किया, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया, ठीक, स्ट्रेट लाइन लिखा, ठीक है। अब इसके बाद अगला पार्ट रहता है कि भाई ये लेफ्ट साइड बात करोगे कि राइट साइड बात करोगे। तो सी डी प्रोसेस क्या है आपका, कंप्रेशन हुआ। अब कंप्रेशन हुआ तो कंप्रेशन का मतलब क्या हुआ, वॉल्यूम कम होगा। वॉल्यूम कम होगा तो आपका टेम्परेचर भी क्या करेगा, इफ वॉल्यूम डिक्रीज करेगा तो टेम्परेचर भी क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो आपके पास क्या आएगा, यहाँ पे कहीं पे कौन सा पॉइंट आएगा आपके पास, डी पॉइंट। यहाँ पे कहीं पे क्या बोल देंगे अपने पास, कौन सा पॉइंट आ गया, ये कौन सा पॉइंट आ गया आपके पास, डी पॉइंट आया। ए बी सी और डी आया। अब अगला प्रोसेस क्या है आपके पास, D A, isochoric heating. Isochoric heating अगर आप पीटी ग्राफ लिखते हो तो क्या बोलोगे, pressure directly proportional to temperature, straight line आएगा। और टेम्परेचर अगर आप केल्विन में कंसीडर करते हो तो ग्राफ किससे पास करेगा आपका, ओरिजिन से। ग्राफ किससे पास करेगा आपके पास, ओरिजिन से पास करेगा। और ग्राफ अगर ओरिजिन से पास हुआ तो अपन क्या करेंगे कि भाई एक ऐसा कुछ अपन स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो आपके पास ये कौन सा प्रोसेस हो गया, सी डी, और ये क्या आ गया आपका ए डी। तो अपन ने किसको किस में कन्वर्ट कर दिया, पीवी ग्राफ को पीटी ग्राफ में कन्वर्ट कर दिया। क्लियर हुआ सब लोगों के? ठीक है, एक बार और वापस से एक्सप्लेन कर देता हूँ कि अपन ने क्या किया। सबसे पहले अपन ने प्रोसेस आइडेंटिफाई किए, उसके बाद अपन ने लिखा ए बी प्रोसेस क्या आ रहा है आपका। ए बी प्रोसेस की बात करें तो आइसोबारिक है, प्रेशर कांस्टेंट है, वॉल्यूम बढ़ रहा है तो क्या होगा, एक्सपेंशन। बी सी प्रोसेस की बात करें तो क्या है, एक्सपेंशन है। अभी आइसोथर्मल है या एडियाबैटिक वो अपन देख के नहीं बता सकते, बट क्वेश्चन में दिया हुआ कौन सा प्रोसेस है, isothermal. Isothermal expansion. C D process, volume decrease हो रहा है तो क्या होगा, कंप्रेशन। प्रेशर कांस्टेंट है तो क्या होगा, आइसोबारिक कंप्रेशन। कोई दिक्कत नहीं है। डी ए प्रोसेस में देखा तो अपने पास क्या हो रहा है, वॉल्यूम कांस्टेंट आ रहा है तो क्या होगा, आइसोकोरिक। यहाँ पे प्रेशर क्या कर रहा है आपका, इंक्रीज कर रहा है, तो आइसोकोरिक क्या आएगा, हीटिंग। चारों प्रोसेस आइडेंटिफाई किए, उसके बाद अपन ने उसको पीटी ग्राफ में कन्वर्ट किया। सबसे पहले क्या आया अपने पास, सबसे पहले आया A B process. A B process को देख के क्या पता चला, ए बी प्रोसेस है आइसोबारिक, तो आपके पास स्ट्रेट लाइन आया। आइसोबारिक आया तो अपने पास क्या आया, स्ट्रेट लाइन आया, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये स्ट्रेट लाइन में दोनों दिक्कत आ सकती थी कि भाई बी टू ए लिखोगे या इनका नाम लिखने में दिक्कत आ सकती थी, बट यहाँ पे क्या है अपने पास, एक्सपेंशन हुआ तो अगर वॉल्यूम बढ़ेगा तो टेम्परेचर भी क्या होगा, बढ़ेगा। वॉल्यूम बढ़ेगा तो टेम्परेचर भी क्या करेगा आपका, इंक्रीज करेगा। तो ए बी प्रोसेस लिखा। उसके बाद आती है बी सी प्रोसेस की बात। उसके बाद कौन से प्रोसेस की बात आती है, बी सी प्रोसेस। तो बी सी प्रोसेस क्या था, आइसोथर्मल था, तो स्ट्रेट लाइन आएगा। और आपके पास क्या था, एक्सपेंशन, तो प्रेशर क्या होगा आपका, डिक्रीज करेगा। प्रेशर क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। उसके बाद सी डी प्रोसेस, फिर से पता चला सी डी प्रोसेस क्या है आपका, आइसोबारिक हुआ तो स्ट्रेट लाइन आएगा। अब स्ट्रेट लाइन आने के बाद अगला बार पता चला अपने को कि भाई यहाँ पे कंप्रेशन है। कंप्रेशन का मतलब क्या हुआ, वॉल्यूम डिक्रीज किया तो टेम्परेचर भी क्या करेगा आपका, डिक्रीज करेगा। तो अपन ने बोल दिया कि भाई आप राइट साइड बात करोगे या लेफ्ट साइड, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद सबसे लास्ट वाला प्रोसेस क्या है आपके पास, लास्ट वाला प्रोसेस है डी ए। डी ए को देख के पता चला कि भाई आपके पास है आइसोकोरिक। आइसोकोरिक हुआ तो pressure directly proportional to, pressure directly proportional to temperature. Straight line आएगा और वो किससे पास होगा आपका, ओरिजिन से। किससे पास होगा आपका, ओरिजिन से पास होगा। तो अपन ने क्या किया, पीवी ग्राफ को किसमें कन्वर्ट कर दिया, पीटी में। पीवी ग्राफ को कन्वर्ट किसमें किया, पीटी में। क्लियर हुआ सब लोगों के एग्जाम्पल, ठीक है। अभी एक क्वेश्चन आप अपने आप से ट्राई कीजिए। सबसे पहले क्वेश्चन लिखिए, convert, convert PT graph, convert PT graph into, into A point पे है आपको वीटी में कन्वर्ट करना है, बी पॉइंट पे है आपको पीवी में कन्वर्ट करना है। पीटी ग्राफ को किसमें कन्वर्ट करना है, वीटी में और पीवी ग्राफ में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले अपन क्या करते हैं कि भाई ये ग्राफ प्लॉट क्वेश्चन दे देते हैं आपके पास। ए बी प्रोसेस, ये आपका बी सी प्रोसेस, ये C D, A B C D, आपके पास चारों प्रोसेस दे रखे हैं। या तो क्वेश्चन ऐसे कर, करके लिख लो, identify the process, identify the process and convert, and convert PT graph into, convert PT graph into VT, VT and PV, VT and PV. अब एक काम करना, वीडियो पॉज करना और अपने आप ये क्वेश्चन सॉल्व करने का ट्राई करो। ठीक है, तो सब लोगों ने सॉल्व किया। ठीक, सबसे पहले क्या था कि अपने को प्रोसेस आइडेंटिफाई करना था। तो अब अगर ए बी प्रोसेस की बात करें तो ए बी प्रोसेस क्या है, आइसोबारिक आया और उसके बाद क्या है आपका एक्सपेंशन। बी सी प्रोसेस की बात करें तो टेम्परेचर कांस्टेंट आया तो क्या होगा, आइसोथर्मल, और आपका टेम्परेचर कांस्टेंट आया, प्रेशर डिक्रीज करेगा तो वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ेगा, तो इसका नाम क्या होगा, isothermal expansion. C D just reverse होगा किसका, ए बी का, और डी ए जस्ट रिवर्स किसका है, बी सी का, तो आइसोथर्मल कंप्रेशन और आइसोबारिक क्या आ गया, कंप्रेशन। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब अपन क्या करते हैं कि भाई इसको वी टी ग्राफ में कन्वर्ट करते हैं। इसको किसमें कन्वर्ट करते हैं, वी टी ग्राफ में। तो सबसे पहले कौन सा प्रोसेस आया, A B process. A B process क्या था आपका, आइसोबारिक। आइसोबारिक हुआ इसका मतलब वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या आएगा आपका, temperature. Volume directly proportional to क्या आएगा अपने पास, टेम्परेचर। तो ए बी प्रोसेस हुआ अपने पास, ए बी प्रोसेस हुआ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या था, B C process, isothermal. Isothermal का मतलब क्या आया, स्ट्रेट लाइन। आइसोथर्मल का मतलब क्या आया, स्ट्रेट लाइन। एक्सपेंशन, तो वॉल्यूम क्या होगा, इंक्रीज करेगा। तो ये आपका कौन सा प्रोसेस आ गया, BC process. Next CD process फिर से क्या है आपका? आइसोबारिक होगा। आइसोबारिक के बाद अगली चीज़ क्या आई अपने पास? कंप्रेशन। कंप्रेशन हुआ तो वॉल्यूम क्या होगा आपका? डिक्रीज करेगा। तो ये वाला प्रोसेस क्या आ गया आपका? सी डी प्रोसेस। और डी ए प्रोसेस क्या है? आइसोथर्मल। फिर से क्या मिल जाएगा अपने पास? स्ट्रेट लाइन। और स्ट्रेट लाइन में क्या बोलते हैं अपन? वॉल्यूम क्या हो रहा है आपका? डिक्रीज हो रहा है, बिकॉज प्रोसेस क्या है? कंप्रेशन। क्लियर हुआ सब लोगों के? तो पीवी ग्राफ, पीटी ग्राफ को किसमें कन्वर्ट किया अपन ने? वीटी। सब लोगों का सही था अभी तक, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसका एक और कन्वर्जन पूछा था, पीवी ग्राफ में कन्वर्ट करो। किसमें कन्वर्ट करो? पीवी ग्राफ में कन्वर्ट करो। तो पीवी ग्राफ की बात करें तो सबसे पहला प्रोसेस क्या था आपका? आइसोबारिक। सबसे पहला प्रोसेस क्या था आपका? Isobaric. Isobaric A B process अपन ने लिखा, ए बी प्रोसेस। आइसोबारिक में वॉल्यूम बढ़ रहा है तो क्या होगा? एक्सपेंशन। बीसी क्या होगा? आइसोथर्मल। आइसोथर्मल का मतलब क्या हुआ? एक्सपोनेंशियल इंक्रीजिंग। ये प्रोसेस क्या आ गया आपका? बीसी प्रोसेस। ये प्रोसेस कौन सा आ गया आपका? BC process. इसके बाद सीडी प्रोसेस क्या है आपका? Isobaric, isobaric compression. Isobaric compression हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, क्या मिलेगा अपने पास? स्ट्रेट लाइन या, या सी और टी। कौन सा प्रोसेस आ गया? C D process. और डी ए प्रोसेस क्या मिल रहा है अपने को? Isothermal compression. आइसोथर्मल का मतलब क्या हुआ? एक्सपोनेंशियली क्या होगा अपने पास? इंक्रीजिंग। एक्सपोनेंशियली क्या होगा आपके पास? इंक्रीजिंग। तो अभी अपन ने क्या किया, पीटी ग्राफ को कन्वर्ट कर दिया अपन ने पीवी ग्राफ में। क्लियर हुआ सब लोगों के, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक क्वेश्चन आप होमवर्क टाइप या असाइनमेंट टाइप बोल दोगे भाई, एक क्वेश्चन और रहेगा आपका होमवर्क में। अब इसमें है, लिखिए identify the process, identify the process, identify the process and convert, convert PV graph into VT, convert PV graph into VT, PT, VT, PT, VT and PT. कोई दिक्कत नहीं है, सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं कंप्लीट होता है। तो अभी तक अपन ने क्या पढ़ा था, सबसे पहले पढ़ा था अपन ने रिवर्सिबल इरिवर्सिबल प्रोसेस क्या रहता है, और उसके बाद अपन ने ग्राफ कन्वर्जन पढ़ा था, और या इसको क्या बोल सकते हो कि प्रोसेस आइडेंटिफाई किया था अपने अपन ने कि आपका आइसोथर्मल है, एडियाबैटिक है, या कौन सा प्रोसेस आपके पास है। यहाँ तक कंप्लीट समझे सब लोग, ठीक है, ओके।